आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि केरियस विधि के द्वारा किसी कार्बनिक यौगिक के 2.79 ग्राम मैग्नीशियम पायरोसल्फेट, ठीक है, हमें क्या दिया गया है यहाँ पर मैग्नीशियम पायरोफास्फेट दिया गया है। साथ में दोस्तों हमें बोला गया है कि इसकी भाग कितनी है, इसकी मात्रा है दोस्तों 1.332 ग्राम बनता है। दिए गए कार्बनिक यौगिक में फास्फोरस की प्रतिशत मात्रा ज्ञात कीजिए। दोस्तों हमें यहाँ पर किसकी मात्रा ज्ञात करनी है, फास्फोरस, जिसे हम किस तरह से लिखते हैं दोस्तों, ये होता है हमारा पी के ज़रिए संकेत के रूप में लिखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, कार्बनिक यौगिक का हमें यहाँ पर मात्रा दी गई है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमें क्या दी गई है, कार्बनिक यौगिक का भार, कार्बनिक यौगिक का भार दिया गया है, ठीक है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर कार्बनिक यौगिक का भार कितना दिया गया है, वो है दोस्तों 2.79 ग्राम, ठीक है। ये दोस्तों हमें प्रश्न में दिया गया है। अब दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, मैग्नीशियम पायरोफास्फेट, ठीक है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि हमारे पास जो है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम पायरोफास्फेट, तो ये हो जाएगा हमारा पायरोफास्फेट। इसका सूत्र क्या होता है दोस्तों, इसका जो सूत्र होता है वो होता है हमारा M G two P two O seven, ये होता है दोस्तों हमारा मैग्नीशियम पायरोफास्फेट, ठीक है। और दोस्तों साथ में हमें इसकी मात्रा कितनी दी गई है, वो है दोस्तों 1.332 ग्राम, ठीक है। तो दोस्तों हमें इसका जो भार दिया गया है वो कितना दिया गया है, वो है यहाँ पर वन पॉइंट, तो हम इसे लिख लेते हैं, ये हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 1.332 ग्राम, ठीक है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैग्नीशियम पायरोफास्फेट में हमें क्या बतानी है, फास्फोरस की मात्रा बतानी है, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो सूत्र है वो है M G two P two O seven, ठीक है। और इसमें दोस्तों हमें क्या बतानी है, यहाँ पर जो हमारे पास है फास्फोरस के कितने भाग है, दो भाग है, जो कि हमारे पास पी टू, इसकी हमें प्रतिशत में मात्रा बतानी है कि कितनी इसकी मात्रा होगी। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर इसके आणविक द्रव्यमान निकाल लेते हैं कि इसका जो है आणविक द्रव्यमान कितना है, ठीक है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि मैग्नीशियम का कितना होता है, मैग्नीशियम का होता है दोस्तों हमारे पास जो कि हो जाएगा यहाँ पर दो मैग्नीशियम के परमाणु हैं, ये हो जाएगा चौबीस इंटू टू। फास्फोरस का कितना होता है दोस्तों, ये होता है इकतीस इंटू टू, साथ में दोस्तों ऑक्सीजन का कितना होता है वो होता है सोलह, और इसके सात परमाणु है तो हो गया सोलह इंटू सात, ठीक है। उस तरह से दोस्तों यहाँ पर कितना है, ये है पी टू, तो ये कितना हो जाएगा इकतीस इंटू टू, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास कितना आ गया, यहाँ पर दोस्तों हमारे पास जो प्राप्त होगा वो हो जाएगा दो सौ बाईस ग्राम, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 62 ग्राम, ठीक है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर क्या निकाल लिया, हमने इसके आणविक द्रव्यमान निकाल लिए जो कि हमारे ग्राम में है, ठीक है। अब दोस्तों हम यहाँ पर फास्फोरस की प्रतिशत मात्रा देखते हैं कि यहाँ पर फास्फोरस की प्रतिशत मात्रा कितनी होगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो है फास्फोरस की प्रतिशत मात्रा निकाल लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास क्या है, सबसे पहले दोस्तों फास्फोरस का जो हमें हमारे पास कितने परमाणु हैं, यहाँ पर फास्फोरस के दो परमाणु हैं, जिसका कितना है ग्राम में 62 ग्राम है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 62। बट इसका दोस्तों ये जो हमारा फास्फोरस है वो हमारे किस में प्राप्त है, वो है मैग्नीशियम पायरोसल्फेट में, जो कि दोस्तों इसका जो अणुसूत्र है वो कितना है 222। तो ये हो जाएगा हमारा 222 इंटू, अब दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर हमें मात्रा जो दी गई है मैग्नीशियम पायरोसल्फेट की, पायरोसल्फेट की कितनी दी गई है, वो है दोस्तों यहाँ पर 1.332 ग्राम, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास 1.332 ग्राम। साथ में दोस्तों हमारे पास जो है कार्बनिक यौगिक का अणुभार कितना दिया गया है, वो है हमारे पास 2.79 ग्राम, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास 2.79 ग्राम। अब दोस्तों हमें यहाँ पर प्रतिशत में मात्रा बतानी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, 100 का यहाँ पर गुणा करना पड़ेगा। तो अब हमारी क्या निकल जाएगी दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास फास्फोरस की प्रतिशत में मात्रा निकल जाएगी, जो कि हमारे पास कितनी आएगी, वो आएगी दोस्तों हमारे पास तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट, ठीक है। और यही दोस्तों मैं प्रश्न में पूछा गया था, जो कि हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।